इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 10 ऐसे मिसकंसेप्शन जो शायद मुझे मेरे 20s में पता होता तो मैं नेक्स्ट लेवल पे होता, मैं और ग्रो करता। और मैं चाहता हूँ कि आप इनके बारे में जानें ताकि आपकी ग्रोथ और बेटर हो, आप उस लेवल पे पहुंच जाए जहां पे आप अभी आज इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Haritosh Srivastav. I am a public speaking and storytelling coach, certified mentor and author of Amazon bestseller Small Town Bigger Dreams. और फरवरी से हमने बढ़ा दिया है, जी हाँ, जनवरी में हमने एक वीडियो पर वीक किया था, बट अब इस वीक से हम हर हफ्ते दो वीडियोस पर वीक, हर ट्यूसडे और हर फ्राइडे हम नया वीडियो रिलीज करने वाले हैं। बहुत सारा अमेजिंग कंटेंट, बहुत सारा हेल्पफुल कंटेंट, बहुत सारा इंस्पायरिंग कंटेंट और उसके साथ के साथ बहुत सारे इंटरेस्टिंग, इंस्पायरिंग, अमेजिंग गेस्ट को भी हम लाने वाले हैं। तो प्लीज अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और उस बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको पता चल जाए। और आइए शुरू करते हैं आज का video. Number 1, it's too late to start anything new. मेरी तो उम्र हो गई है, मैं अब 24 का हो गया हूँ, 29 का हो गया हूँ, अब मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, अब मेरी लाइफ खत्म हो गई है, मुझे वो स्ट्रीम नहीं मिला जो मुझे चाहिए था, मुझे वो करियर नहीं मिला। Let me tell you, this is one of the biggest misconception. And the real truth is, it's never too late to start anything new. Let me give you an example. आप लोगों में से कितने लोग KFC गए हुए हैं? कहते हैं मैं वेजिटेरियन हूँ, बट I know मेरे जितने फ्रेंड हैं जो नॉन वेजिटेरियन है, they love going to KFC और KFC का चिकन, केंटकी फ्राइड चिकन उनको बहुत पसंद है। But do you know the story behind KFC? No, KFC start हुआ था by a person named Colonel Sanders, जिन्होंने KFC का कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था एट the age of 65। जब वो 60s में पहुंच गए तब उनको ये आइडिया आया कि नहीं, मुझे अपना रेसिपी करना है। और not only that, उनको जब ये आइडिया आया, जब उन्होंने ये रेसिपी बनाई, तब वो अलग अलग रेस्टोरेंट्स में गए and he got rejected 1009 times. He was rejected by restaurant after restaurant after restaurant. Only after 1009 times एक रेस्टोरेंट ने उनके रेसिपी को एक्सेप्ट किया। और now we know KFC almost 100 plus countries में। सो पॉइंट here is कि it is never too late to start something new. अगर कर्नल सैंडर्स ने 100 बार में, 500 बार में, 700 बार में या 1008 भी बार में वो आइडिया छोड़ दिया होता कि यार अब तो बहुत टाइम हो गया, मेरी उम्र हो गई है, कोई ये ले नहीं रहा है, तो शायद KFC कभी नहीं बन पाता। पहला मिसकंसेप्शन जो आपको अपने दिमाग से निकाल देना है, regardless of whatever age you are, that it's never too late to start anything new. जो दूसरा सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है वो है कम्युनिकेशन और पीपल मैनेजमेंट को लेकर के। लोगों को लगता है कि यार कम्युनिकेशन, मैं तो अभी एक इंडिविजुअल कंट्रीब्यूटर हूँ, मैं तो एक छोटी सी टीम का मैं काम करता हूँ, मैं तो IT में नहीं हूँ, मेरे लिए कम्युनिकेशन एंड पीपल मैनेजमेंट जरूरी नहीं है। Let me tell you my friends, this is the second biggest misconception. Communication and people management are for everyone. Matter नहीं करता कि आप किस पोस्ट पे हैं, आप किस फील्ड में हैं, आप किस लेवल पे हैं। The one thing that we do is we work with people. And the second most important thing is, आपने शायद सुना होगा इसके बारे में, वॉरेन बफेट, जो दुनिया के आर्ग्यूबली सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं, और उन्होंने बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारा दुनिया का विजडम उनके पास है, बट उनके ऑफिस में अगर आप देखोगे तो सिर्फ एक सर्टिफिकेशन उन्होंने अपने ऑफिस में लटका रखा है, and that is related to public speaking. उन्होंने डेल कार्नेजी इंस्टीट्यूट से पब्लिक स्पीकिंग का कोर्स किया। That is the importance of people management and communication. So if you're not working towards it, start thinking about it. तीसरा biggest misconception, comparing yourself to other. सबकी जर्नी यूनिक होती है। ऐसा दुनिया में और कोई भी नहीं है जो आपकी तरह है, जिसका बैकग्राउंड एग्जैक्टली आपकी तरह है, जिसकी लर्निंग आपकी तरह है, जिसका एटीट्यूड आपकी तरह है। तो अगर आप अपने आप को किसी और से कंपेयर कर रहे हो, you are doing a disservice to yourself. इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने आप पे वर्क ना करो। I think I don't remember किसने एग्जैक्टली कहा था, but your biggest competition should be yourself. अगर आप रोज अपने आप को अपने आप से कंपेयर करते हो कि जो मैं पहले था 2 साल, 5 साल, 2 दिन, 2 हफ्ते पहले, क्या मैं उससे बेटर हो रहा हूँ या मैं क्या उससे वर्स हो रहा हूँ? अगर मैं बेटर हो रहा हूँ तो ग्रेट, क्या मैं कुछ और कर सकता हूँ, क्या मैं कुछ और चीजें ला सकता हूँ जिससे और बेटरमेंट हो? और अगर मैं वर्स हो रहा हूँ, ऐसा क्या है जो मैं स्टॉप कर सकता हूँ, ऐसा क्या है जो मैं नया स्टार्ट कर सकता हूँ? The last thing that you want to do is compare your journey with others, because everyone is unique, everyone's journey is unique. There may be some similarity here and there. Maybe I come from a small town, somebody else also comes from a small town. Maybe I am here, somebody else is also here. But no two persons' journey is exactly the same. So comparing A with B is not right. So stop comparing yourself with others. Misconception number 4, ये थोड़ा controversial भी हो सकता है, help others. ना आपने भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने कहा होगा कि लोगों की हेल्प करना चाहिए, हमेशा हेल्प करनी चाहिए, but I am going to tell you, help others but don't let them abuse you. मैं आपको एक कहानी बताता हूँ। कुछ साल पहले की बात है, मैं यूएस में था, कुछ फ्रेंड आए, पहली बार यूएस में आए थे, and I offered them to help. मैं उनको लेके गया, मैंने कहा ठीक है आप पहली बार आए यहाँ पे, आपको नहीं पता है कहाँ पे क्या चीज़ें, I will help you. But that person took me for granted. और उन्होंने मुझे अपने साथ शॉपिंग करने में, I am the person who hate shopping, but उन्होंने मुझे अपने साथ शॉपिंग करने के लिए not one, not two, 6 घंटे अपने साथ लगाए रखा, even though I didn't want to. And उस दिन मुझे रियलाइज हुआ कि I should help, but I should also keep a distance. I should also make this that I can help up you for 2 hours, I can help you for half an hour, I can help you with this. But if you make yourself available, अगर आप अपने आप को हमेशा हेल्प करने के लिए अवेलेबल कर देते हैं, हमेशा दूसरों का काम करने के लिए रेडी रहते हैं, sooner or later people will start abusing you, people will start exploiting you. Corporate world में बहुत होता है, and you have to have that distinction. लोगों की हेल्प करिए, but at the same time not at the cost of you. अगर आपको कभी भी ऐसा लगे कि वो आपकी मेंटल सैंक्टिटी को, आपकी फिजिकल सैंक्टिटी को डिस्टर्ब कर रहा है, it's going way beyond a point, you have all the right, and if you need a permission, I am giving you the permission to say no, sorry मैं नहीं कर सकता अभी, अभी it's not possible. और the beauty is कि अगर आपने एक बार मना कर दिया, आपको अब्यूज करने वाला था, वो दोबारा उसकी हिम्मत नहीं होगी। So remember this, help others but don't let them abuse you. Misconception number 5, asking for help is a sign of weakness. तो सही से बताइएगा, आपको भी हेल्प मांगने में बड़ा ईगो हर्ट होती है, राइट? आपको भी लगता है यार कैसे मैं हेल्प मांग सकता हूँ। Based on my own experience and experience of so many others, let me tell you, asking for help is not a sign of weakness, it is a sign of strength. जब आप लोगों से ऑनेस्टली हेल्प मांगते हैं, और सबसे हेल्प मांगने की भी जरूरत नहीं है, आपको सही पर्सन से हेल्प मांगना है। कोई उस फील्ड का मास्टर है, मेंटर है, कोच है, कोई भी है जो आपकी हेल्प जेन्युइनली कर सकता है, उसके पास अगर आप जाते हो और हेल्प मांगते हो, that shows that you are open, you want to concentrate, you want to give more. So asking for help is not a sign of weakness, it is a sign of strength. Misconception number 6, this one is so good. You need to please all the people all the time. बहुत सारे लोगों को लगता है कि सबको हर समय खुश रखना है। नाउ अगर आपने ये कोट नहीं सुना है तो this will be really helpful. I don't exactly remember किसने कहा था, but the quote goes like this: you can please some people all the time, you can please all the people sometime, but you can't please all the people all time. चाहे आपका बिजनेस हो, चाहे आपकी जॉब हो, चाहे आपका एकेडमिक करियर हो या इंटरपर्सनल रिलेशनशिप हो, एक चीज आपको याद रखनी है कि you can't please all the people all the time, and that means you have to choose कि आप किसको प्लीज करना चाहते हैं। You can't please everyone. आप कोई भी डिसीजन लाइफ में लेंगे, there will be some priorities required, this over this, that person over that person. उस टाइम पे ये कोट आपको बहुत याद आएगा, you can't please all the people all the time. Misconception number 7, learning about finance and investment should be done in your 50s. Now that is one of the biggest misconception कि finance के बारे में, investment के बारे में, money कैसे manage करना है अभी क्यों जानना है, अभी तो enjoy करना है, मस्ती करनी है, अभी तो हम अभी तो मैं जवान हूँ, मैंने भी गलतियां की हैं, and this is why I am telling you, learn about money management. As one of my mentors says, it's not about how much you earn, it's about how you manage your money. So learn to manage your money, learn about investment, learn about how you can apply different mechanism, and more importantly, learn not to splurge. I know by my own experience, that was about a decade back when I spent a lot of money. अपनी शादी पे और ये वो इधर उधर इतने पैसे खर्च किए, which now I feel was a waste. मैंने अपने बुक के बारे में भी इसकी बात की थी. But learn about finance and don't waste your money. Seventh lesson for you, learn about finance. Misconception number 8, you can manage your time. ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। लोगों को लगता है कि आप टाइम मैनेज कर रहे हो। आप गूगल करो, सर्च करो, you'll find time management. The real truth is you can't manage time. आप एक सेकेंड भी इधर से उधर नहीं कर सकते। अगर इस समय जो टाइम बज रहा है, आप चाहो कि एक मिनट इसको पीछे कर दे या 2 मिनट आगे कर दे, not possible. So you can't manage time. जो आप मैनेज कर सकते हैं उसको कहते हैं focus and attention. As they say, where your focus goes, your energy flows. आप जिस चीज पे फोकस करोगे, जिस चीज को अटेंशन दोगे, वो चीज ही बढ़ेगी, वो चीज में ही आप ग्रो करोगे। तो यह आपके ऊपर है कि आप फोकस कर रहे हो प्रॉब्लम्स पे, फोकस कर रहे हो ड्रॉबैक्स पे, फोकस कर रहे हो और फालतू की चीजों पे, या आप फोकस कर रहे हो अपने सोल्यूशन पे, फोकस कर रहे हो अपने नेक्स्ट मूव पे, फोकस कर रहे हो कि आपको क्या अच्छा करना है, क्या बेटर करना है। So don't worry about time management, worry about focus and attention. That is the currency of this century. Learn about focus and attention management. आइए second last lesson, lesson number 9, work on your networking skills. As they say, जो कहते हैं कि your network is your net worth. हो सकता है अगले 5, 10, 20 सालों में आप सेम कंपनी में ना रहे, सेम ऑर्गेनाइजेशन में ना रहे, सेम जॉब ना कर रहे हो, सेम प्रोफेशन में ना हो, बट आपके नेटवर्क से आपका नेटवर्थ डिटरमिन होगा। आप किन लोगों को जानते हैं, कैसे लोगों के साथ आपका उठना बैठना है। To tell you, I still am connected to very few people who I started working with in say 15-20 years back. I am still connected to them at times. I choose who I connect to, but I'm still connected. तो very very important है कि आप लोगों से नेटवर्किंग करो, चाहे वो फिजिकल नेटवर्किंग हो, आप ऑफिस में जा रहे हैं, इवेंट्स में जा रहे हैं, या फिर वर्चुअल नेटवर्किंग हो, लिंक्डइन हो गया, फेसबुक हो गया, या और कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आप लोगों को कोल्ड ईमेल कर रहे हो। Work on your networking skills. Alright, so आज का 10वां एंड फाइनल मिसकंसेप्शन कि your Your background matters a lot, where you come from matters a lot. This can not be farther from truth. आप कहाँ से आते हैं, आप कौन से पार्ट से बिलोंग करते हैं, आप कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, आपका स्किन कलर क्या है, that doesn't matter. The fact of the matter is कि where you come from doesn't matter. What matters most is where you are heading towards. You choose your own path. आप किस तरफ आगे बढ़ रहे हैं, अगर आप सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं तो आपका बैकग्राउंड मैटर नहीं करता। And that is why where you come from doesn't matter, what matters is where are you heading towards. और ये थे आज के 10 ऐसे मिसकंसेप्शंस और उनके रियल ट्रूथ जो आपकी लाइफ में आगे बढ़ने में आपको हेल्प करेंगे। अगर आपको इन 10 में से कोई भी मिसकंसेप्शंस, कोई भी लेसन्स अच्छे लगे, प्लीज कमेंट करके बताइए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please consider doing that. Until next time, as I say every time, keep learning, keep growing and keep going out of your comfort zone. This is Haritosh. I'm going to see you in the next video.